नमस्कार दोस्तों, महर्षि आयुर्वेद में आपका स्वागत है। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी वनस्पति के बारे में जो अत्यंत रक्त शोधक है। रक्तजन्य जो विकार है यह उनका नाश करती है। यह आपके नेत्र रोगों के लिए, आपके प्रमेह रोगों के लिए, धातु रोग के लिए और आपकी कमजोरी के लिए और आपकी नपुंसकता का नाश करती है। इसलिए इसका नाम सत्यानाशी है। इसे कटेली, स्वर्णक्षीरी, कटुपर्णी, भड़भांड व दारूड़ी के नाम से भी जाना जाता है। यह सत्यानाशी का पौधा पूरे देश में आसानी से पाया जाता है। इसमें पीले रंग के पाँच से छह पंखुड़ियों वाले सुंदर पुष्प आते हैं। इसके फूलों को छोड़कर बाकी पूरे पौधे पर नुकीले कांटे होते हैं। इसके पत्ते भी एक तरह से कांटों का ही रूप होता है। फूल झड़ जाने के बाद फूल के नीचे फल आता है, जिसमें से सरसों समान छोटे छोटे बीज निकलते हैं, जिनके बारे में एक गलत बात फैला रखी है कि इनके बीजों को सरसों में मिलाकर बेचा जाता है, परंतु ऐसा नहीं है, क्योंकि एक तो स्वर्णक्षीरी के बीज सरसों से ज़्यादा महंगे हैं और दूसरा इनका टेस्ट सरसों से बहुत अलग है। जब इसकी शाखा को काटा जाता है तो इसमें से सोना जैसा रंग लिए हुए दूध निकलता है, जिस कारण इसे स्वर्णक्षीरी नाम दिया गया है। बाकी काफ़ी वेदों का कहना है कि तांबे को सोना बनाने के लिए स्वर्णक्षीरी के इस पीले दूध का ही इस्तेमाल किया जाता था। दोस्तों, स्वर्णक्षीरी विषैली वनस्पतियों में आती है, इसलिए इसका सेवन शोधना के बाद ही या किसी अन्य जड़ी बूटी के साथ करना ही लाभकारी है। विषैली होने के कारण इस पौधे को कोई पशु भी नहीं खाता है, परंतु जब इसका प्रयोग शोधना के बाद या अन्य किसी जड़ी बूटी के साथ किया जाता है तो इसके परिणाम भी चमत्कारिक होते हैं। इसका एक प्रयोग जो आपके वीर्य दोष, नपुंसकता, सपम यानी शुक्राणुओं में कमी, धात गिरना व कमजोरी को तो ऐसे ठीक करता है जैसे ये समस्या पहले थी ही नहीं। इसके लिए आप सत्यानाशी की जड़ ले लें और इन्हें सुखा लें साफ करके, फिर आप इसकी जड़ को कूट पीस कर बारीक चूर्ण बनाएं और इसमें इतना बरगद का दूध मिलाएं कि इस चूर्ण की गोली बनाई जा सके और इस पेस्ट की चने के समान गोली बना ले। इन दो गोली को सुबह ताज़े पानी के साथ व रात को सोते समय दूध के साथ खानी है। साथ ही यह योग घी दूध मतलब ताकतवर चीज़ मांगता है, इसलिए घी दूध दही या घी दूध से बनी चीज़ों का सेवन अत्यधिक करें। दोस्तों, इस योग से आपकी बताई हुई समस्या सिर्फ सात दिनों में ठीक हो जाएगी। यह एक बहुत ही अच्छा नुस्खा है जिसे आयुर्वेद की पुरानी पुस्तक से लिया गया है। बाकी आप इस योग को किसी वैद्य से बनवा कर प्रयोग करें तो और भी अच्छा होगा। तो दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो और आगे भी आप ऐसी ही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो महर्षि आयुर्वेद को अभी सब्सक्राइब करें, जो बिल्कुल फ्री है। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।